हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हम बताने वाले हैं 2024 में अगर आईटीआई करना चाहते हैं, गवर्नमेंट आईटीआई, तो आपके लिए जो है फॉर्म कैसे और कब निकलेगा और कब निकलता है और भी कई प्रक्रिया आप सभी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए समझ लीजिए। जो सबसे पहले जो है फॉर्म कब निकलता है ये अभी जो है पीडीएफ के माध्यम से बता देते हैं, जो कि 2023 में कब निकला था, ठीक है। तो चलिए आपको कुछ जानकारी प्रोवाइड करा देते हैं, जिससे कि आप लोग अच्छे तरीके से अभी अगर स्टडी कर रहे हैं तो अच्छे तरीके से पढ़ाई करेंगे। और जो है टेंथ का एग्ज़ाम आप सभी का आने वाला है, तो टेंथ का भी एग्ज़ाम अच्छे से देंगे और ट्वेल्थ का भी एग्ज़ाम का डेट निकल चुका है, तो आप सभी देख लिए होंगे चैनल पे, नहीं तो चैनल पे विजिट करके आप सभी देख लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए, जो 2024 में अगर आईटीआई करना चाहते हैं तो वो उसका फॉर्म जो है कब निकलता है। तो आप सभी जब एग्ज़ाम देंगे तो एग्ज़ाम के बाद ही फॉर्म निकलता है, यानी कि टेंथ का एग्ज़ाम पास आप कर जाएंगे। एग्ज़ाम देने के बाद जो है फॉर्म निकलता है। तो कब निकलता है तो यहाँ पर देख लीजिए, पिछले साल का जो है एक एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोग को समझा दे रहे हैं, ठीक है। तो देखिए पिछले साल जो निकला था तिथि, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। पिछले साल का आने का मतलब 2023 में कब निकला था, 14/4/2023 को निकला था। और कब से स्टार्ट हुआ था तो देख सकते हैं 15/4/2023 से जो है अंतिम तिथि रखा गया था 13/5/2023। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रारंभ करने की प्रक्रिया जो था इतना तारीख को रखा गया था। तो आप सभी इससे एक अनुमान लगा सकते हैं जो है आपका कब निकलेगा। तो ये जो है चौथा महीना के आसपास में जो है निकलता है। हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो है आप लोग अभी से अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो अगला साल जो है 2024 में फिर से फॉर्म निकलेगा। और इसमें जो है मात्र आप जब एडमिशन लेते हैं तो एडमिशन का प्रोसेस जो होता है बहुत ही इजी है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। देखा जाए तो देखने में टफ है, लेकिन करने में कोई भी टफ नहीं होता है। तो इस पर ध्यान देंगे आप सभी। सबसे पहले जो है आप लोग का ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया होगा। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया के बाद जो है आप लोग का एडमिट कार्ड जारी किया जाता है, ठीक है। और एडमिट कार्ड जारी होने के बाद क्या होता है, आपको एग्ज़ाम देना होता है। तो एग्ज़ाम आपका जहाँ भी पड़े, इधर से उधर थोड़ा बहुत सेंटर होता है, तो आप लोग एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो एग्ज़ाम में जो है आपको ट्वेल्थ लेवल का एग्ज़ाम देखा जाए तो ट्वेल्थ लेवल का मैथ रहता है, साइंस रहता है, इंग्लिश नहीं रहता है उसमें, ठीक है। इंग्लिश हिंदी दोनों में क्वेश्चन रहता है, लेकिन जो है इंग्लिश नहीं रहता है। आप लोग आराम से उसको जो है साइंस मैथ जीके आराम से बना सकते हैं, जो कि डेढ़ सौ क्वेश्चन रहता है, ठीक है, एक सौ बीस अंक का। तो इसमें जो है आप सभी आराम से क्वालिफाई कर जाते हैं, जो भी कैंडिडेट देंगे क्वालिफाई कर जाते हैं। उसमें मार्क्स जो है शो नहीं किया जाता है, उसमें शो क्या किया जाता है, आपका जो है कितना रैंक आया, रैंक के अनुसार जो है आपका रोल नंबर शो किया जाता है और रैंक शो किया जाता है। तो इसको जो है ध्यान में रखिएगा। उसके बाद क्या प्रक्रिया होता है, जब आप सभी जो है वहाँ एडमिट कार्ड जब जारी हो जाएगा आप लोग का, तो उसके बाद जो है आपको एडमिट कार्ड रिजल्ट है, रैंक कार्ड जारी होगा। उसके बाद रैंक कार्ड जारी होने के बाद जो है चॉइस फिलिंग की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। तो 2023 में कब रैंक कार्ड जारी किया गया था, तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं दो सात दो हज़ार तेईस को नोटिफिकेशन जारी किया गया था, ठीक है, डाउनलोड कर पाएंगे आप सभी, यहाँ पर दिया गया था, ठीक है। तो इसको जो है ध्यान में रखते हुए आप सभी जो है इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और इसमें ज़्यादा खर्च नहीं लगता। प्रोसेस जो होता है आपका रिजल्ट आएगा, उसके बाद चॉइस फिलिंग करने की प्रक्रिया होती है, तो चॉइस फिलिंग भी आप लोग आराम से करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद जो है चॉइस फिलिंग करेंगे और कोई हार्ड प्रक्रिया नहीं है आपके पास। बस यही ध्यान में रखना है कि आपको जो है टेंथ का सारा मार्कशीट ओरिजिनल रखना है आपको अपने पास, और सीएलसी और एसएलसी जो होता है आप सभी ध्यान दीजिएगा। सीएलसी हो गया स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जिसे बोलते हैं सीएलसी, ठीक है, और एसएलसी, एसएलसी जिसे बोलते हैं स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, और सीएलसी जो है कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। तो इसको जो है आप सभी ध्यान में दीजिएगा क्योंकि जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है। सीएलसी हो गया और जो है एसएलसी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, ये हो गया स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट और ये हो गया कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट। तो ये जो है आप अगर टेंथ पास करेंगे जब स्कूल से मिलेगा तो आप उसका क्या कीजिएगा, कलर प्रिंट करा करके अपने पास एक रख लीजिएगा, ठीक है, उसको कवर करके कलर प्रिंट करा करके रख लीजिएगा, जिससे कि आप आईटीआई में भी अगर देना चाहेंगे तो आपके पास एक डॉक्यूमेंट रहेगा। उससे क्या होगा, जो आप चोरी छुपे हो सकता है आपका एडमिशन हो जाए और जो है कोर्स कंप्लीट भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पे दो चीज़ आपको ध्यान में रखना है, जब भी आप आईटीआई में एडमिशन लेते हैं तो एक साथ डिग्री जो है नहीं होना चाहिए, ये कहा जाता है, ठीक है। जहाँ टेंथ पास करके आप इंटर कर रहे हैं और साथ में आईटीआई भी कर रहे हैं तो इंटर का या आईटीआई का सर्टिफिकेट आपको कहीं भी जॉब में देना पड़ेगा, ठीक है। दोनों अगर साथ में देते हैं तो दिक्कतें आ सकती है बाद में।
लेकिन इस चीज़ को आप सभी ध्यान में रखिएगा। तो जो भी एडमिशन प्रोसेस होगा, जो भी प्रक्रिया होगा, आपको हमारे चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे कि हमारा खुद का एक्सपीरियंस है, जिससे हम आप लोग को जानकारी प्रोवाइड करते हैं। हमारे टाइम में कोई भी जानकारी प्रोवाइड नहीं करता था इस तरह से, इस तरह से ना ही जो है प्रोसेस था और कोई भी आइडिया नहीं मिलता था। लेकिन अभी जो है टेंथ का एग्ज़ाम है, इसलिए जो है आप लोग को पहले ही सूचित कर दे रहे हैं जो क्या-क्या करना होगा आप सभी को, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आप सभी जो है एग्ज़ाम दीजिए अच्छे से और जो है इसकी तैयारी कीजिएगा। और सबसे पहले जो है आपको फॉर्म निकलेगा, उसको फॉर्म को भरना है, उसके बाद एग्ज़ाम आएगा, एग्ज़ाम को पास करना है, क्वालिफाई कर जाना है, उसका रैंक कार्ड जारी किया जाएगा। उसके बाद जो है आप लोग का ऑनलाइन का प्रोसेस जारी किया जाता है, उसमें जो है चॉइस फिलिंग रजिस्ट्रेशन करना होता है फर्स्ट राउंड में, और उसके बाद जो है आपका फर्स्ट राउंड, सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड तक निकलता है, तीन राउंड, जो कि तीसरा राउंड जो है ऑफलाइन काउंसलिंग होता है, ठीक है, ऑफलाइन काउंसलिंग होता है। और जो है फर्स्ट और सेकेंड राउंड, राउंड जो है ऑनलाइन काउंसलिंग होता है। तो ऑनलाइन कहने का मतलब क्या होता है, जब आप चॉइस फिलिंग वगैरह करेंगे तो ऑनलाइन जो है आपको रैंक कार्ड जारी किया जाता है, ठीक है। तो उसको लेकर के आपको आपके डिस्ट्रिक्ट में ही काउंसलिंग हो जाता है, एक जो है जगह निर्धारित किया जाता है, वहाँ पर आपको जाना होता है और वहाँ पर जा कर के आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है आपके डिस्ट्रिक्ट में ही। तो ये लाभ मिलता है। और फर्स्ट और सेकेंड काउंसलिंग में आप लोग एडमिशन लेते हैं तो और अच्छा रैंक रहेगा तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि जो अच्छा रैंक होने के बाद जो है आपको फर्स्ट राउंड में ही सिलेक्शन हो जाता है और अच्छा ट्रेड मिल जाता है। तो ट्रेड से रिलेटेड जो है अभी जो वैकेंसी निकल रहा है रेलवे का, उसमें देखते रहिएगा जो कौन सा ट्रेड का ज़्यादा डिमांड रहता है, जिससे कि आपको एक आइडिया मिलता रहे जो कौन सा वैकेंसी का ज़्यादा डिमांड रहता है। और आगे आप सभी अगर आईटीआई करते हैं तो उस ट्रेड को लेकर के जो है आप लोग आईटीआई करेंगे, ठीक है। तो ये सब वीडियो देखते रहना चाहिए जिससे कि आपको छोटा-छोटा जानकारी मिलता रहे। और आज के डेट में पढ़ाई से बढ़कर कुछ नहीं है। आप लोग प्राइवेट जॉब करते हैं तो भी समझ लीजिए, पढ़ लीजिएगा तो आपको आगे दिन काम देगा, और उससे बढ़कर आज के डेट में और आगे के दिनों के लिए भी जो है कुछ नहीं है। सबसे बेस्ट और बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए पढ़ाई। स्टडी अच्छे से कीजिए जिससे कि आप लोग इंस्टीट्यूट कोचिंग और भी जो है जॉब मिल गया तो और अच्छी बात है, आराम से जो है आपको नौकरी मिल सकता है। तो आप सभी इसको ध्यान में रखिएगा। और पिछले बार जो है सबसे पहले देख सकते हैं क्या होता है, वहाँ पर जो है आपको रैंक कार्ड जारी किया जाता है, उसके बाद जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। और आप जो रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसको ईमेल आईडी और पासवर्ड को ध्यान में रखेंगे, याद रख लेंगे और लिख भी लेंगे साथ में। और आपके पास जो है उसके बाद जो है आपको ट्रेड चॉइस करने की प्रक्रिया आता है, ठीक है। रैंक कार्ड जारी होने के बाद और उसको लॉक करना रहता है। उसके बाद आपको इस तरह से नोटिफिकेशन आता जाएगा, समय टू समय आप लोग को प्रोवाइड कराते रहेंगे। देखिए पिछले बार जो जारी किया गया था आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे सीट मैट्रिक्स जारी किया जाता है, जो कितना सीट टोटल बचा हुआ है आईटीआई में टोटल सीट है, तो हर साल कुछ ना कुछ सीट जो है बढ़ता ही है। पहले था बाईस सौ, फिर अट्ठाईस सौ, फिर चौंतीस सौ, इस तरह से धीरे धीरे जो है बढ़ रहा है सीट, ट्रेड भी बढ़ रहा है, नए नए ट्रेड ऐड हो रहा है। तो इसको जो है ध्यान में रखते हुए आप सभी जो है एक एग्जाम्पल समझा देते हैं। पिछले बार जो है सतवां महीना में स्टार्ट हो गया था फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो यहाँ पर देख लीजिए जो है सीट मैट्रिक्स जारी किया जाता है पहले, उसके बाद जो है आपको रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग जो है आपको करना रहता है और उसके बाद जो है अलॉटमेंट लॉक की प्रक्रिया करना रहता है और उसके बाद अलॉटमेंट जब रिजल्ट डाउनलोड करने की तिथि दी जाती है उस दिन जो है डाउनलोड करके आप लोग को देखना रहता है। अगर आप लोग क्वालिफाई कर जाते हैं तो उसमें आपको ट्रेड नेम दिया हुआ रहता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का स्थान दिया हुआ रहता है, जो आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहाँ होगा उस पे मेंशन रहता है। और उसके बाद अगर फर्स्ट राउंड में नहीं होता है तो फिर सेकेंड राउंड में आपको कुछ नहीं करना रहता, उसी सबमिट पर जो है सेकेंड राउंड में लिस्ट निकाला जाता है। फिर सेकेंड राउंड में क्या होता है, लॉगिन करके आपको जो है देखना होता है जो आपका आया कि नहीं, ठीक है। और उसके बाद जब आपका फर्स्ट और सेकेंड राउंड में नहीं होता है तब जा कर के थर्ड राउंड के लिए अप्लाई करना पड़ता है। उसके लिए बस एक मॉपअप काउंसलिंग करके जो है लिंक एक्टिवेट किया जाता है और ऑप्शनल आईडी क्रिएट किया जाता है। तो ये हो गया आप लोग का जो है प्रक्रिया होता है फर्स्ट और सेकेंड और थर्ड राउंड का। उसके बाद देखिए इसमें जो डॉक्यूमेंट की बात करें तो आपको ऐसे भी बता दिए हैं और यहाँ भी देख लीजिए। आपको डॉक्यूमेंट जो है मैट्रिक का मूल प्रवेश पत्र, मूल अंक पत्र और बंधिक प्रमाण पत्र, ठीक है, और जाति आपके पास होना चाहिए। जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और जनरल से करते होंगे तो कोई भी जाति सर्टिफिकेट का आवश्यकता नहीं होता है। तो आपको जो है टेंथ का सारा मूल प्रमाण पत्र ध्यान में रखना होगा। तो आप नए जब पास करते हैं तो आपको औपबंधिक प्रमाण पत्र नहीं होगा, आपके पास अंक प्रमाण पत्र होगा, प्रोविजनल होगा, तो उसी से जो है एडमिशन हो जाएगा। उसके बाद आधार कार्ड होना चाहिए आपको, उस समय जब अप्लाई करेंगे तो उस समय एक फ़ोटो खिंचा करके अप्लाई करना रहेगा। उसके बाद जो है एडमिट कार्ड आपका आईटीआई जब जारी करेगा, पास आउट हो जाएंगे तो एडमिट कार्ड, रैंक कार्ड जारी होगा तो उसका और हार्ड कॉपी आपको जब फॉर्म फिलअप करेंगे उसी समय से आपको इसको संजोग करके रखना होगा। पार्ट ए और पार्ट बी जब अप्लाई करेंगे उसी टाइम से जो है आपको ध्यान में रखना होगा, नहीं तो ईमेल आईडी पासवर्ड जो है आपको याद रखना होगा। ये दो चीज़ आपके लिए मैंडेटरी है जो हमेशा याद रखना होगा। उसके बाद जो अलॉटमेंट रिजल्ट जब जारी होगा तो वो उस टाइम बताएंगे। और उसके बाद है क्या होता है यहाँ पर देख लीजिए।
और उसके बाद एक जांच पर्ची बायोमेट्रिक फॉर्म जो है जारी किया जाता है। ये तो आईटीआई के वेबसाइट पर ही मिल जाएगा, यहाँ पर ऑफिशियल बीसीएसई बोर्ड के वेबसाइट पे मिल जाता है, तो कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो देखिए जो भी होगा ऑफिशियल वेबसाइट को आप लोग विजिट करते रहिएगा, बीसीएसई बोर्ड आप सभी जानते होंगे, ठीक है। तो उस वेबसाइट को हमेशा विजिट करते रहिएगा, जो भी चेंजेस आता है उसी वेबसाइट के माध्यम से आता है और इधर उधर गूगल के चक्कर में मत पड़िएगा, ठीक है। तो जो भी ऑफिशियल नोटिस रहता है बीसीएसई बोर्ड के वेबसाइट पर ही बताया जाता है और इधर उधर के चक्कर में पड़ने से कोई फ़ायदा नहीं रहता। आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर इस Bihar combined entrance competitive examination board इस वेबसाइट पे जो भी आईटीआई से रिलेटेड जानकारी रहता है, गवर्नमेंट आईटीआई से रिलेटेड, तो इसी पर दिया जाता है। तो आप सभी समझ गए होंगे आई होप कि कैसे आप लोग को क्या-क्या करना है। तो ये एक छोटा सा आपके लिए वीडियो प्रोवाइड करा दिए आगे के दिनों के लिए जो क्या-क्या सेफ्टी रखना है आप सभी के लिए, ठीक है। टेंथ में अच्छा मार्क्स लाइए जिससे कि आपको आगे भी कहीं रेलवे में जॉब होता है मार्क्स बेसिस पे, तो आराम से आपका सिलेक्शन हो जाए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो आपको जॉब मिल जाएगा। तो इसको ध्यान में रखते हुए, और ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट वीडियो आपको मिलता रहे समय टू समय, ठीक है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.